आज तक ऐसा कोई मर्द नहीं बना जो औरतों के चक्कर में ना पिघला हो। एक ऐसी निकल ही जाती है जो लोहे को भी पिघलाने की ताकत रखती है। सबसे पहले तो आप सभी से दिल से सॉरी, वीडियो में कंटिन्यू नहीं ला पा रहा हूं। आप देख ही रहे होंगे कि झारखंड रांची का क्या हाल है। कभी नेट बंद कर दिया जा रहा है यहाँ पे, तो कभी पूरा शहर। खैर अभी हम बात करते हैं सीरीज के बारे में। तो अभी मैंने Rajni kaand part 2 का ट्रेलर देखा और इस ट्रेलर में मुझे क्या अच्छा और क्या बुरा देखने को मिला, यही मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो हेलो एंड स्वागत है आप सभी का। Rajni kaand का पार्ट वन तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा। ये सीरीज नहीं आग थी जो लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। सीन से ज़्यादा इस सीरीज में डायलॉग्स और एक्सप्रेशन मजबूत थे और इसी के कारण ये सीरीज लोगों को होल्ड करके रखी। अब इसका पार्ट टू आप लोगों को सत्रह जून को देखने को मिलेगा Cineprime पर। और भाई इस पार्ट वन में हम लोगों को नताशा राजेश्वरी देखने को मिल रही हैं, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि सीरीज बेकार साबित हो। क्यों मैं क्यों ऐसा कह रहा हूं? क्योंकि हम लोगों ने नताशा राजेश्वरी या फिर आप रिधिमा तिवारी कह लो, इनकी पुरानी सीरीजें हम लोगों ने देख रखी है। और Ullu पे एक सीरीज इनकी आई थी जलेबी बाई, उसको भी हम लोगों ने देखा, क्या गजब की सीरीज थी। अब इस पार्ट टू में क्या क्या होने वाला है अगर आप लोगों को जानना है तो सीरीज आप लोगों को देखनी होगी। अब मैं आप लोगों को थोड़ा ज्ञान देता हूं। वैसे तो सीरीज में लॉजिक नाम का कोई भी चीज नहीं है, ना तो हम लोगों को स्टोरी अच्छी देखने को मिलती है। सीरीज सिर्फ इंटरटेनमेंट के लिए बनी है, देखो और खुश रहो। अब इस पार्ट टू के ट्रेलर में मैंने क्या देखा ये मैं आप लोगों को बताता हूं। सबसे पहले तो ये पापी बुड्ढा कुछ ना कुछ तो करने वाला है भाभी जी के साथ, समझ लो ब्लैकमेल टाइप कुछ होगा, लेकिन एग्जैक्ट क्या होगा, वो क्या करने की कोशिश करेगा, अगर हम लोगों को जानना है तो सीरीज हम लोगों को देखनी होगी। और ट्रेलर में मैंने देखा औरत चाहे भाई किसी को भी अपना कुत्ता बना सकती है, चाहे वो भिखारी हो या फिर एक कंपनी का बॉस ही क्यों ना हो। इस सीरीज में मुझे सीन से ज्यादा कुछ उम्मीदें नहीं है, बस पार्ट वन हम लोगों को जिस तरह से देखने को मिला था, पार्ट टू अगर उससे थोड़ा अच्छा निकल जाए तो भाई सीरीज देखने में मजा आ जाए। क्या आप लोगों ने इसका पार्ट वन देखा, ये मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो ये था वो छोटा सा रिव्यू जो मैं आप लोगों को देना चाहता था। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये Video Pasand aaya होगा।